अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं ये लूप्स वाला गला बनाने वाली हूँ जो बिल्कुल नए तरीके का होगा। उसका तरीका ये है कि ये मैंने तीन बाई इधर से सवा छः गला का निशान लगा लिया है। गला मैं इस तरह बनाऊंगी कि इधर से मैं थोड़ा गोलाई में रखूंगी और इधर मैं थोड़ा नीचे ले आऊंगी। उस उसका रीज़न ये है कि मैं इसके अंदर इतनी इधर से लेके इधर तक लूप्स लगाने वाली हूँ, तो इसलिए ये मैंने गले की कटिंग कर लेती हूँ। अब इधर से मैंने, ये आपको मैं ट्रेस करना बता रही हूँ जिस तरह ये मैंने किया। इधर से मैंने ये एक इंच लिया है और इधर से मैंने आधी इंच ली है। ये मैंने गोल गला इधर से पहले गोल गले के निशान लगा लिया। गोल गले का निशान लगा के फिर मैंने इसको तकरीबन आधा इंच, पाँच इंच के, के बराबर मैंने ये थोड़ा मोटी शेप में एक इंच के बराबर ले आई हूँ। फिर मैंने आधी इंच को इसको डाउन किया है, आधा इंच इसको डाउन करके ये देखें ऐसे आधा इंच मैंने डाउन किया है। डाउन करके फिर मैं इसको थोड़ी सी शेप देते हुए ऐसे ये मैं गोल ले आई हूँ। ये हो गया अंदर का गला। बाहर का गला सेम बाहर से किसी तरह गोल होगा और उसका उसके लिए मैंने ये निशान लगा के ये ऐसे कटिंग कर लेनी है। ये हो गया। अब जब ये मैं ऐसे कटिंग करूँगी, ये देखिए आधी इंच का इधर से इसलिए डाउन किया मैंने कि एक तो मेरा ये डिज़ाइन बन जाएगा, दूसरा मेरा इतने हिस्से में ये लूप्स लग जाएंगी। और ये इसका तरीका वही तरीका है कि पहले मैं इसको कपड़े पे बैठाऊंगी, इसको कपड़े पे चिपका के तो फिर मैं ये लूप्स लगाऊंगी। कपड़े पे मैंने चिपका लिया गला और सिलाई लगा लिया साथ। अब मैं इधर इतने हिस्से से लेके ऐसे सिलाई इधर तक लगा, उसका मतलब ये है, उसका इसलिए मैं लगाऊंगी कि ये इस पास साइड पे मुझे पता चल जाए कि ये मेरी पेपर पट्टी इतनी है और निशान भी आ जाए और सिलाई भी लग जाए, क्योंकि ये मैं लूप्स उतनी जगह पे लगाऊंगी। बस इधर तक निशान लग गया। तो मैं अब इसको अब मैं इसको गुम सा लगा इसलिए इस पे लगाऊंगी कि ये मेरे गुम लग जाए, क्योंकि पहले इसका एक तरीका ये है भी कि आप गला पहले बना के उसके ऊपर ये लूप्स लगाएं, लेकिन मैं पहले लूप्स लगाऊंगी फिर गला बनाऊंगी तो ये अंदर की तरफ चला जाएगा, ये इसको ये बाहर की तरफ नहीं नजर आएगा। ठीक है, अब मैं इसका तरीका बताने वाली हूँ कि ये मैं पहले इस पे लगा के तो अंदर की तरफ कैसे लेके जाऊँगी। ये लगा ली लूप्स, और एक ये लगा लिया, ठीक है। क्योंकि पहले मैं गोल लूप्स लगा चुकी हूँ, अब मैं थोड़ा सा इसको ये सिलाई लगा ली। अब ये जो लूप्स है इसको मैं इधर लेके आऊँगी। फिर आप देख लें ये दोनों लूप्स लगाए हैं, एक लूप्स है जो इसके नीचे से ऐसे नीचे से लेके आऊँगी, तो मैं इस पे ऐसे इधर तक लगा लूँगी। दोबारा देखें, फिर ऐसे पकड़ के आपने इस तरह सिलाई लगानी है। ऐसे सिलाई लगा के जब आप एक और लूप्स रखेंगी ऐसे ऐसे, तो आपने इसको फिर नीचे से लेके आना है इस तरह, ठीक है। इस तरह आपने फिर इधर से नीचे से लेके आना है इस तरह। आप फिर इसको ऐसे रखेंगी एक नई लूप्स, फिर आपने इसको इस तरह नीचे से लेके आना है। इसी तरह ये मैं कंप्लीट करती जाऊंगी, वीडियो कंप्लीट हो जाएगी। ये देखिए ये इधर से मेरे मुकम्मल हो गया है। इधर आपने वक्फा रख लेना है और ये इस चीज़ को आपने जोड़ लेना है। इधर आपने वक्फा रख लेना और इस चीज़ को जोड़ लेना है। इन दोनों चीज़ों को जोड़ेंगी तो इस पर वक्फा रखेंगी तो ये छोटे छोटे इधर से कुंडल से बन जाएंगे। ये सीधे साइड पे ऐसे हमने लूप्स लगाई हैं, तो अब इधर से मैं ऐसे सिलाई लगाऊंगी इस तरह रखते हुए, इधर से सिलाई लगाते हुए ये मेरा ये लूप्स अब फिर इस ऊपर आ जाएंगी। सिलाई लगाने के बाद मैं इधर से कटिंग कर लेती हूँ। फिर आप इधर से ये कट छोटे छोटे ऐसे ज़रूर लगाइएगा। अब मैं इसको सीधा करूँगी, सीधा करके ये इस तरह मेरा गला आ जाएगा। सीधा करके मैं आपको बताती हूँ। ये लूप्स वाला गला मेरा बन के तैयार हो गया है। बिल्कुल आसानी के साथ मैंने आपको बताया है। अगर आपको पसंद आए शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।